हेलो एब्रीवन वेलकम अगीन टू लंग्रे देतीमन आज हम करेंगी क्लास सेवन्थ का चैप्टर नमबर टू खनिज एवं उजा संसाधन के कोश्यन आंसर तो चलिए स्टार्ट करते हैं उससे पहले मैं आपको बता देती हूं कि ये जो चैप्टर है खनिज का जिसमें हमने पढ़ा था कि खनिज जो हैं वो क्या होते हैं ऐसे बहुतिक पधार्थ ऐसे रसाइनिक संगठन वाले बहुतिक पधार्थ जिने हम खानों से खोद कर निकालते हैं ठीक है जिसमें मैंने आपको बताया था कि खनिज जो हैं वो तीन प्रकार के होते हैं धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज और उर्जा खनिज तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इसके question answer जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी जिन्होंने chapter पढ़ा है बहुत अच्छी बात है question के answer देने की कोशिश करें और जिन्होंने नहीं भी तो इससे आपका पूरा चप्टर कवर हो जाएगा question answer के माध्यम से तो देखिए question 1 है जिन खनिजों में धातू की मातरा पाई जाती है उन्हें क्या कहते हैं तो वो खनिज क्या कहलाते हैं तो ऐसे खनिज कहलाते हैं धात्विक खनिज जैसे लोह आयस्क, मैगनीज, सीसा ज रस्ता, चांदी और तांबा ये सबी क्या हैं धात्विक खनिज हैं क्योंकि इन खनिजों में धातू की मातरा हमें मिलती है Question number 2 देखिए जिन खनिचों में धातु की मातरा नहीं पाई जाती है तो वो क्या कहलाते हैं तो जिन में पाई जाती है तो वो धात्विक खनिच कहलाएंगे और जिन में नहीं पाई जाएगी तो वो कहलाते हैं अधात्विक खनिच तो एक्जाम्पल में देखिए चूना पत्थर, जिपसम, संग मरमर, अबरक, रॉक फॉस्वेट ये सभी क्या हैं? ये सभी आधात्विक खनिज हैं क्योंकि इन में धातों की मात्रा हमें नहीं मिलती जिन घनिजों से हमें उर्जा प्राप्त होती हैं उनने क्या कहते हैं? तो उन्हें कहा जाता है उर्जा खनिज, जैसे कोईला, खनिज देल, प्राकर्टिक गैस इनसे हमें उर्जा मिलती है राजिस्थान का भारत में किन खनिजों पर उत्पादन में लगभग एकादिकार है यानि सरवादिक वो हमें राजिस्थान में खनिज मिलेगा इसका अर्थ ये है तो राजिस्थान का भारत में जिन खनिजों पर उत्पादन में एकादिकार है वो खनिज हैं, बॉले स्टोनाइट, जस्पर, सीसा जस्ता, चांदी और संगमरमर, ठीक है, याद रखना है, राजिस्थान का बॉले स्टोनाइट, जस्पर, सीसा जस्ता, इन खनिजों में एकादिकार है, तो ये कुश्चन जो है, वो आपको बड़ी क्लासिस में भी देख इसने को मिलेगा, नेक्स्ट देखिए, कुश्चन फाइव, राजिस्थान में जस्ता, सोधक, संयंत्र, कहां इस्थापित किया गया है, तो यह देवारी, उदयपुर में इस्थापित किया गया है, ठीक है, थोड़ा सा आप इसको समझे, यह लिखा है, जस्ता, सोधक, सं संयंत्र, यह उदयपुर, देवारी में इस्थापित किया गया है, कुश्चन 6 है, राजिस्थान में सीसा, जस्ता, सोधक, संयंत्र, कहां इस्थापित किया गया है, तो अभी हमने क्या देखा, जस्ता, सोधक, संयंत्र, जो कहां है, उदयपुर, देवारी में, वही पर सी जस्ता सोदक सेंत्र देवारी उदैपूर और सीसा जस्ता सोदक चंदेरिया चित्तोरगर्ड में ठीक है दो तीन बार बोलेंगे यह आपको याद हो जाएंगे ऐसे कुश्चन जो है वो आपके फस्ट ग्रेड में सेकिंड ग्रेड में पूछे गई है और क्लास कौन सी आपक की छोटी क्लास है सेवन्त क्लास ठीक है तो यहां से कुश्चन जो है वो बनता है राजिस्तान में सीसा जस्ता का सरवादिक उत्पादन कहां होता है तो सीसा जस्ता का सरवादिक उत्पादन जो है वह उदैपूर में होता है भीलवाड़ा में होता है और रासमद में ठीक राजिस्थान में तामा का सरवादिक उत्पादन कहां होता है तो यह जुनजुनु खेदडी में जो की सबसे ज़्यादा प्रसिद है भारत में सबसे ज़्यादा तामा कहां निकाला जाता है खेदडी जुनजुनु में निकाला जाता है और उसके बाद अलवर और सीकर का इ तांबे का उपयोग हम किसमे करते हैं जो भी लाइट वगरा होती है तो वो जो तार होते हैं उनको बनाने में बरतन बनाने में हम तांबे का यूज़ करते हैं अगला देखिए लोह अयस्क का सरवादिक उत्पाधन राजिस्थान में कहा होता है तो लोह अयस्क जो है सबसे पहले पता होना चाहिए आपको कि किसमें आता है धात्विक खनिज है या अधात्विक खनिज है तो हमने देखा था कि ये एक धात्विक खनिज है और इसका उत में करते हैं एक तो घर बनाने में लोहे का उपयोग होता है रेलवे ट्रैक जो है वो बनाने में मशीनों का निर्मान करने में हम यूज करते हैं लोहा का ठीक है चांदी का राजिस खान में सरवादिक उत्पादन कहां होता है चांदी का सरवादिक उत्पादन कहां होता है त राजिस्थान में जिपसम का सरवादिक उत्पादन कहा होता है? सबसे ज़्यादा तो यह है बीका नेर, नागोर, गंगा नगर, बाड मेर और जैसल मेर. यानि इस तरीके से याद रखें कि जो हमारे राजिस्थान है उसकी पक्षमी भाग में हमें जिपसम जो है वह मिलेग राजिस्थान में रॉक फॉस्थेट का सरवादिक उत्पादन कहा होता है? तो यह है उदैपूर में होता है, जैसल मेर में, बासवाडा में और जैपूर में होता है ठीक है? तो चलिए थोड़ा सा मैं आपको रिवाइस करवा देती हूँ, देखिए हमने सबसे पहले क्या देखा था? सीसा जस्ता देखा था जो की उदैपूर भीलवाडा और रासम्मद में, वहीं चांदी जो है वह भी उदैपूर रासम्मद में मिलेगी और तामा सबसे जादा जुन जुनू, खेतरी में और इसके अलावा अलवर सीकर में भी ठीक है? लोह अएसक जो है वह है जैपूर सीकर जुन जुनू में मिलेगा तो ये बिलकुल आसपास के जुले जो है वो एक साथ ही है तो इस तरीके से याद हो सकते हैं ठीक है? उसके बाद हमने जैपूर, जैसलमीर, बासवड़ा और जैपूर में तो रॉक वस्फिर्ट जो है बस इसी का आपको याद रखना है बागी तो आपको अच्छे से याद रह जाएगा राजिस्थान में अबरक का उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो अबरक जो है सबसे ज़्यादा राजिस्थान में मिलेगा और इसके लिए अबरक नगरी कही जाती है भीलवाडा ठीक है? इसके अलावा जैपूर और अजमेर में भी खनिज जो है यह मिलता है अबरक तो अबरक का यूज हम किसमें करते हैं? इसका उप्योग भी हम लाइट वगरा विद्दूत राजिस्थान में बॉले स्टोनाइट का उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो राजिस्थान जो की बॉले स्टोनाइट जो खनिज है इसमें इकादिकार स्थापित है तो यह सिरोही और अजमीर इन जिलों में है इसका सरवादिक उत्पादन होता है सिरोही और अज तो यहां पर देखी बॉलेश्टोमाइट का उपियोग जो है वो हम किस में करते हैं? कागज उद्योग में करते हैं लगू उद्योगों में करते हैं और जो रंग उद्योग होते हैं लगू उद्योगों में आ जाएंगे कागज उद्योग रंग उद्योग ठीक है तो यहीं यहाँ पर पूछा गया है कि बॉलेस्टुनाइट का उपयोग जो है वह कागज उद राजिस्थान में संग बरमर का सर्वाधिक उतपदन कहा होता है तो संग बरमर का सर्वाधिक उतपदन कहा होगा राजसमद, नागोर, उदेपुर, बासवाड़ा, चित्तोरगर, सिरोही और कोटा में ठीक है और संग मरमर जो की नागोर का सरवादिक प्रसिद्ध है इसका उपयोग हम भवन निर्माड में, मूर्ती निर्माड में, विविन तरीके की कलाकृतियां जो हैं उनको बनाने में यूज करते हैं संग मरमर की बनी हुई वस्तों जो हैं वो आप लोगों ने अपने घरों में भी देखी होगी तो राजस्थान में संग मरमर का सरवादिक उत्पादन कहां होता है राजसंबत में, नागोर में, उदेवपुर में, बासवाणा में, चितोडगड में, सिरोही में और कोटा में Next देखिए, सीमेंट बनाने में सरवादिक उपयोगी खनिज कौन सा है? सीमेंट बनाने में सरवादिक उपयोगी खनिज कौन सा है तो इसमें चूना पत्थर जो है वह सीमेंट बनाने में सरवादिक उपयोगी खनिज है ठीके चूना पत्थर जो है वह सीमेंट बनाने में बहुत जादा उपयोगी होता है नेक्स्ट देखिए चूना पत्थर का सरवादिक उत्पादन राजिस्थान में कहां होता है चूना पत्थर का सरवादिक उत्पादन होता है चित्तोरगड में, शिरोही में, कोटा में और उदेपुर में नेक्स्ट दिखिए ग्रेनाइट का उत्पादन राजिस्थान के किन जिलों में होता है तो यह जालोर में, जैसल मेर में, पाली में और सुरोही में तो देखिए इन कुश्यन अंसर के माध्यम से आप लोगों के तयारी बहुत अच्छी हो सकती है, जो भी बच्चे स्टार्टिंग से इसको कर रहे हैं, तो बिल्कुल घबराने के जरुत नहीं है, यह जो खनिज हैं और इनके जिले जो हैं, वह हमको कैसे याद होंगे, तो त उदैपूर, राजसमद, भीलवाड़ा में मिलेगी, ठीक है, और अबरक के लिए मैंने बताया कि भीलवाड़ा आपको याद रखना है, उसके साथ अजमीर और जैपूर में भी अबरक मिलता है, बॉलेस्टोनाइट जिस पर राजिस्थान का एकादिकार है खनिज में, त ठीक है, और मैंने आपको बताया कि जो जिपसम है, वह आपको पक्षमी राजिस्थान में मिलेगा, गंगा नगर, बाड मेर, जैसल मेर, पीका नेर में, और ग्रे नाइट जो है, जालोर, जैसल मेर, पाली और शिरोही में, तो जिस तरीके से मैंने आपको दो तीन बार तो किने की कोशिश करिए नेक्स्ट देखिए कोश्चन 21 है उर्जा संसाधनों को कितने भागों में विवाजित किया गया है तो इन्हें परमपरागत और गैर परमपरागत उर्जा संसाधन में विवाजित किया गया है तो देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया है कि खनिजों को हम तीन भागों में बाटते हैं धात्वी खनिज उर्जा खनेज जिसमें हमें उर्जा मिलती है. उन्हें उर्जा खनेज कहते हैं. जैसे कोईला, पैट्रोलियम, प्राकर्टिक, गैस. तो इन्हीं को हम दो भागों में बाढ़ते हैं. परमपरागत वगैर परमपरागत उर्जा संसाधन. ठीक है? तो इस तरीके से आपको ये के परम परागत साधन कौन से होते हैं तो जो संसाधन हम एक बार यूज में लेकर और वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाएं ऐसे संसाधन जिसका हम एक बार यूज कर ले और फिर वो समाप्त हो जाएं तो ऐसे संसाधन क्या कहलाते हैं उर्जा के परम परागत संसाधन कहलाते हैं ठीक है तो इसमें देखिए कोईला है खनिज देल है प्राकरति गैस है यह एक बार यूज में ले दिया जाते हैं उसके बाद यह समाप्त हो जाते हैं उर्जा के गैर परंपरागत शुरूत कौन से होते हैं उर्जा के गैर परंपरागत शुरूत कौन से होते हैं तो वही अब देखिए अब हम उर्जा के जो परंपरागत शाधन था कोईला उसके बारे में देख रहे हैं कि राजेस्थान में कोईला का कौन सा प्रकार पाया जाता है तो यहां पर अगर देखें कोईले के चार प्रकार हैं अंत्रेसाइड, बिटूमिनस, लिगनाइट और पीट, तो किवल राजिस्थान के संदर्ब में पुचा है कि राजिस्थान में लिगनाइट प्रकार का कोईला वह राजिस्थान में पाया जाता है, ठीके? और anthracite जो है यह कोईला जो है सबसे ज़दा best होता है, सबसे उत्तम किस्म का कोईला होता है राजिस्थान में कोईले का उत्पादन कहां होता है? तो जो lignite कोईला है वह है राजिस्थान में है और यह है पलाना, बरसिंगर, कपूर्डी, सांचोर और नागोर यहाँ पर मिलता है ठीक है यह पलाना और बरसिंगर जो है यह कहां है बीका नेर में है और कपूर्डी कहां है यह बाड मेर में है ठीक है तो इस तरीके से याद रखिएगा कि बीका नेर और बाडमेर बीका नेर के पलाना और बरसिंगर में और बाडमेर के कपूर्डी में सांचोर और नागोर में हमें कोईले का उत्पादन मिलेगा राजिस्थान का पहला सूपर थर्मल पावर स्टेशन कौन सा है? राजिस्थान का सबसे पहला सूपर थर्मल पावर स्टेशन कहां है? तो यह है स्री गंगा नगर में सूरतगर ठीक है? कहां पर है सूरतगर स्री गंगा नगर में? याद रखिएगा इसे छाबड़ा बारा बिद्दु सेयत्र किस उर्जा श्रोत पर आधारित है? याद रखिएगा किस पर आधारित है? यह ताब बिद्दु सेयत्र जो है यह कोईले पर आधारित है? राजिस्तान में खनिस देल के भंडार पाये जाते हैं जैसल मेर में, बाण मेर में, साँचोर में, बीका नेर में और नागोर में राजिस्तान में गैस के भंडार कहां पाये जाते हैं तो ये पाये जाते हैं घोटारू, कम्ली ताल, तनोट, मनिहारी टिब्बा, रामगड, राजेश्वरी और टांडेवाला तो यहां पर हमें प्राकर्टिक गैस के भंधार जो हैं वह हैं मिलते हैं कुश्य नमबर 31 है राजिस्थान के प्रमुख खनिज तेल शेत्र कौन से हैं तो वह हैं साधे वाला जैसल मेर में, बागे वाला बीका नेर में, एश्वर्या और मंगला बाड मेर में तो जैसल मेर, पीका नेर और बाड मेर में हमें खनिच तेल शेत्र मिलता है राजिस्थान में जैसल मेर का रामगर्ण और बारा में अन्ता विद्दुत ग्रह है किस उर्जा शुरोत पर आधारित है? तो यह है प्राकर्तिक गैस पर आधारित है राजिस्थान में पवन उर्जा के लिए सर्वादिक उप्युक्त जिले कौन से है? तो पवन उर्जा के लिए सर्वादिक उप्युक्त जिले हैं जैसल मेर, परताबगर्ण, जोदपुर और बार्ड मेर याद रखिएगा कि जो पवन उर्जा है वह उर्जा के गैर परमपरागत साधन में आता है जो की जिनका यूज करते जाएं और लेकिन वो समापत नहीं होते हैं इन्हें बार-बार यूज करते हैं तो इसमें जैसल मेर, प्रतापगर, जोदपुर और बाड में ये सबी पव राजिस्थान में इस्थित देश का दूसरा परमानु विद्धुत सैयंत्र कहां इस्थित है तो यह रावत भाटा परमानु उर्जा सैयंत्र है ठीके जो कहां पर है चित्तोरगड जिले में इस्थित है याद रखिएगा राजिस्थान में देश का दूसरा परमानु वि उर्जा सेयंत्र कहां इस्तित है तो पहला जो है वो तारापुर महरास्टर में इस्तित है भारत में सबसे पहला पर्माणू उर्जा सेयंत्र महरास्टर के तारापुर में है और वहीं मैंने आपको बताया कि दूसरा पर्माणू विद्धुत सेयंत्र जो है वह चित्तोडग जिले के रावत भाटा में इस्तित है अभी के अभी इस question का answer जो है वो याद कर लें दुबारा से repeat कर देती हूँ कि देश का प्रथम परमाणू उर्चा सैयंत्र तारापूर महरास्टर में इस्तित है वहीं देश का जो दूसरा परमाणू विद्दूत सैयंत्र है वहें चित सबसे बड़ा सोलर पार्थ की परमाणू तो यह जोधपूर में उस्तापट की गई है भाडला में याद रखियेगा देश का सबसे बड़ा सूलर पार्थक्र पार्थमन कहां की गई है भाडला जोधपूर में तो इसी के साथ यह चैप्टर डोह है वह आपका complete हो दोदând होते हैं तीन प्रकार के धात्विक अधात्विक और उर्जा खनिज तो हमने इन तीनों के बारे में पता कर लिया कि यह कहां कहां हमें मिलते हैं कौन से खनिज जो हैं वह कहां पर मिलेंगे वहीं उर्जा संसाधन के बारे में पता किया परमपरागत उर्जा संसाधन होता है और दूजरा होता है गैर परमपरागत उजा संसाधन ठीक है तो 36 questions जो है इस chapter में निकले हैं बहुत ज्यादा important है आप लोगों के लिए आप बड़ी classes जब करेंगे तो वहाँ पर भी आपको यही question जो है वो मिलने वाले हैं तो चोटी class सोचकर भी आपको बिल्कुल ignore नहीं कर करते रहिए मिलते हैं next video में thank you